हलो फ्रेंड्स हम सभी को पता है कि सुबह सुबह घूमना और टालना हमारी सेहत के लिए कितना फायदे मंद होता है पर हमें से कई सारे लोगों के पास इतना समय नहीं होता है कि वो सुबह सुबह वाक पर जा सकें और इसलिए इस वीडियो मैं आपको कुछ अच्छे स्क्वेस्ट है कि अगर आप मेरे चैनल पर नहीं है तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करिए और बेल आइकन को दबाईए लेटेस्ट वीडियो नोटिफिकेशन सबसे पहले पाने के लिए मेरे पिछले वीडियो में मैंने आपको 30,000 के अंदर आने वाले ट्रेड मिल्स के बारे में बताया था अगर आप वो वीडियो देखना चाहते हैं तो आप उपर आई बटन पर क्लिक करके वो वीडियो देख सकते हैं इस वीडियो में मैं आपको 25,000 और 20,000 के अंदर आने वाले ट्रेड मिल्स के बारे में बताऊंगा जो आपके लिए काफी अपोडेबल होंगे ये सारे ट्रेड मिल्स सिर्फ वाकिंग और जोगिंग के लिए सुटेबूल हैं क्योंकि 46 इंच तक की लंबाई और 15-18 इंच तक की चोड़ाई के ट्रेड मिल्स सिर्फ वाकिंग और जोगिंग के लिए सुटेबूल हैं अगर आप रनिंग करना चाहते हैं तो comfortable रनिंग के लिए आपको 48 इंच से लंबा और 18 इंच से चौड़ा ट्रेड मिल लेना चाहिए दोस्तों मैं इस लिष्ट में जितने भी ट्रेड मिल के बारे में बताने जा रहा हूँ इन सभी में DC मोटर लगी हुई है जिसकी वज़े से आप ट्रेड मिल को सिर्फ 40-45 मिनिट तक लगातार चला सकते हैं अगर आप उसके बाद भी चलाना चाते हैं तो आपको 15 मिनिट ट्रेड देना होगा और उसके बाद फिर आप कंटिन्यू कर सकते हैं इन सारे ट्रेड मिल में आपको emergency की या safety की मिल जाती है ताकि अगर exercise करते समय आप लड़ खड़ा जाते हैं तो safety की आपके सरीट से detach हो जाएगी और ट्रेड मिल तुरंत रुख जाएगा और इन सबी ट्रेड मिल में आपको LCD डिस्पले देखने को मिल जाता है जिसमें आप time, speed, distance, calorie और heart rate को monitor कर सकते हैं additional features के तोर पर इन सारे ही ट्रेड मिल में आपको aux cable connectivity मिलती है इन सबी में आपको mobile holder या iPad holder मिलता है और इन में easy movement के लिए wheels लगे हुए हैं और सारे के सारे ट्रेड मिल foldable है नमबर 6 पर वेल के एर Max Pro का ट्रेड मिल आता है जिसका weight 34.5 kg है इसमें 1.5 हर्स पावर की motor लगी हुई है जिसका peak motor capacity है 3 हर्स पावर तक और इसकी weight capacity है 90 kg इसमें 12 preset programs मिल जाते हैं और इसमें 43.3 इंच लंबा और 15.7 इंच चोड़ा belt लगा हुआ है और इसकी speed range है 1 km से लेकर 12 km पर आवर तक की इस पर आपको lifetime frame warranty मिलती है 1 year on motor and parts warranty मिलती है या आपको लगबग 19,000 रुपय में मिल जाएगा ट्रेड मिल का maximum weight capacity है वो walking weight capacity है पर अगर आप इस पर running या jogging करना चाहते हैं तो आपका weight ट्रेड मिल के maximum weight capacity से 25 kg कम होना चाहिए नमबर 5 पर lifelong fit pro ट्रेड मिल आता है इसका वजन 31 kg है और इसमें 1.25 hp की motor लगी हुई है इसकी peak motor capacity है 0.5 hp तक और इसकी weight capacity है 90 kg इसमें 12 preset programs मिलते हैं और इसमें 43.3 इंच लंबा और 15.7 इंच और बिल्ट लगा हुआ है इसकी speed range है एक से लेकर 10 km पर आवर तक की इस पर आपको lifetime frame warranty मिलती है 3 year on motor 1 year on parts warranty मिलती है और यह आपको लगभग 16,000 रुपय में मिल जाएगा नंबर 4 पर कोकातू का treadmill मिल आता है जिसका weight 42 kg है इसमें 1.5 hp की motor लगी हुई है जिसकी peak motor capacity है 2 hp तक और इसकी weight capacity है 90 kg इसमें 12 preset workout programs मिल जाते हैं और इसमें 43.3 इंच लंबा और 15.3 इंच चोड़ा belt लगा हुआ है और इसकी belt thickness है 1.6 mm इसमें आपको speed range मिल जाती है 0.8 से लेकर 14 km पर आवर तक की और इसमें lifetime frame warranty मिलती है 3 year on motor warranty मिलती है 1 year on parts warranty मिलती है यह आपको लगभग 16,800 रुपय में मिल इंचे description में mention कर दिया है आप वहाँ पर जाकर इनकी details को चेक करके इनको purchase कर सकते हैं और अगर आपको वीडियो informative लग रही है तो वीडियो को like कर दीजिए नमबर 3 पर fit kit का ट्रेड मिल आता है जिसका weight 35 kg है और इसमें 1.5 hp की motor लगी हुई है जिसकी peak motor capacity है 2 hp तक और इसकी weight capacity है 90 kg और इसमें 47.24 इंच लंबा और 15.74 इंच चोड़ा बिल्ट लगा हुआ है और इसकी speed range है 1 km से लेकर 10 km पर आवर तक की और इसमें आपको 3 level manual inclination मिल जाता है इस treadmill को fit plus app के जरिये Amazon Alexa से monitor किया जा सकता है और fit plus app android और ios दोनों पर उकलब्ध है और इसके साथ आपको personal video training के साथ एक doctor consultation और 3 महिने के लिए free diet और fitness plan मिलता है इस treadmill पर आपको 3 year on frame warranty और 1 year on motor and manufacturing defects पर warranty मिलती है यह आपको लगभग 18,500 रुपए में मिल जाएगा नमबर 2 पर DuraFit Spark treadmill आता है जिसका weight 32 kg है और इसमें 1.25 hp की motor लगी हुई है जिसकी peak motor capacity है 2.5 hp और इसकी weight capacity है 95 kg walking और 65 kg running और इसमें 12 preset programs मिलते हैं और इसमें 45.3 inch लंबा और 15.7 inch चोड़ा belt लगा हुआ है और इसकी belt thickness है 1.8 mm की और इसमें speed range है एक से लेकर 12 km पर आवर तक की यह आपको लगभग 17,000 रुपए में मिल जाएगा अगर आप inclination feature के साथ treadmill लेना चाहते हैं तो आप DuraFit का सेरेने model ले सकते हैं इसमें आपको 1.5 hp की motor मिलती है जिसकी peak motor capacity है 3 hp की और इसकी weight capacity 110 kg walking, 70 kg running और इसमें 47.2 inch लंबा और 16.5-3 inch चोड़ा belt मिल जाता है और इस treadmill की speed range है 0.6 से लेकर 14 km पर आवर तक की और इसमें आपको 3 level manual inclination मिल जाता है यह आपको लगभग 23,000 रुपए में मिल जाएगा DuraFit के treadmill पर आपको 1 year on parts, 3 year on motor, 5 year on frame warranty मिलती है नंबर 1 पर PowerMax Fitness का TD N1 treadmill आता है जिसका weight 35 kg तक है और इसमें 1.5 hp की motor लगी होई है और इसकी peak motor capacity है 3 hp की और इसकी weight capacity है 90 kg इसमें 12 preset programs मिल जाते है, 3 target based programs मिल जाते है और इसमें 47.6 inch लंबा और 16.1 inch चोड़ा belt लगा हुआ है और इसकी speed range है, एक से लेकर 12 km पर आवर तक की इसमें 3D smart touch keys के साथ 3 LED display मिलता है जिसमें आप heart rate, calorie, time, speed, distance program को operate कर सकते हैं यह आपको लगबग 20,000 रुपय में मिल जाएगा इस treadmill में आपको incline feature नहीं मिलता है पर अगर आपको incline feature के साथ treadmill चाहिए तो आप PowerMax का ही TD M1 या फिर TD A1 treadmill consider कर सकते हैं TD M1 में आपको manual incline feature मिलता है और TD A1 में auto incline feature मिलता है बाकी सारी चीज़े सेम है जैसे कि इन दोनों ही treadmill में आपको 2 horsepower की motor मिलती है जिसकी peak motor capacity है 4 horsepower की और इनकी weight capacity है 100 kg तक और इन में speed range है 1 से लेकर 14 km पर आवर तक की और दोनों में 2 level inclination feature मिलता है TD M1 आपको लगभग 24,600 रुपए और TD A1 आपको लगभग 30,600 रुपए में मिल जाएगा Power Max के सारे ट्रेड मिल्स पर आपको lifetime frame warranty 3 year on motor warranty और 1 year on parts and labor warranty मिलती है क्योंकि मैं आपको home या office के लिए space saving ट्रेड मिल्स के बारे में बता रहा हूँ जिनको कि आप fold कर सको या फिर जे कम space occupy करे तो मैं आपको bonus के रूप में एक और ट्रेड मिल के बारे में बताना चाहूंगा जो कि 2 in 1 ट्रेड मिल है इसको आप fold करके अपने desk के नीचे रखके भी exercise कर सकते हैं ये ट्रेड मिल है spare knot का जिसका weight है 35 kg तक और इसमें 2.25 hp की motor लगी हुए जिसकी peak motor capacity है 4 hp तक और इसमें weight capacity है 110 kg तक और इसमें 44 इंच लंबा और 16 इंच चोड़ा belt लगा हुआ है जब treadmill का riser folded रहता है तब इसकी speed range है एक से लेकर 4 km पर आवर तक और जब riser open रहता है तब इसकी speed range है एक से लेकर 12 km पर आवर तक ये treadmill remote controlled है इसको आप remote के जरिये इसकी speed change कर सकते हैं या फिर treadmill को बंद कर सकते हैं और इस treadmill पर आपको lifetime frame warranty मिलती है 3 year on motor warranty मिलती है 1 year on parts and labor warranty मिलती है या आपको लगबग 24,500 रुपय में मिल जाएगा ये थे 25,000 रुपय के अंदर आने वाले best tradmills for home use अगर आपको ये वीडियो पसंद आई है तो वीडियो को like कर दीजिए और अगर आपकी कोई भी query है तो आप मुझसे comment करके पोच सकते हैं मैं उसकी reply जरूर करूँगा अगर आपने अभी तक मेरे चैनल को subscribe नहीं किया है तो जल्दी से मेरे चैनल को subscribe कर लिजिए और bell icon को दबा दीजिए latest video notification सबसे पहले पाने के लिए